नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 24 दिसंबर, दिन रविवार। खबरों के बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। अब Bihar Police 75 दिन के अंदर मामले की जांच करेगी पूरी। जेल से बाहर आते ही मनीष कश्यप के समर्थकों की जुटी भीड़। 6 से 10 वर्ष के बच्चों के लिए Talent Search Mathematics 2024 की हुई घोषणा। जल्द अपने मुकाम पर पहुंचेगा भारत का पहला सौर मिशन। बॉक्सिंग डे के दिन इंडिया और साउथ अफ्रीका के बीच होगा पहला टेस्ट मैच। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक के 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। परिवहन विभाग ने कोहरे या धुंध में सुरक्षित ड्राइविंग अपनाने की दी सलाह। बिहार सरकार ने परिवहन विभाग के जरिए कोहरे के दौरान सुरक्षित ड्राइविंग कैसे करें इसको लेकर के सलाह दी है। दरअसल परिवहन विभाग द्वारा कहा गया है कि कोहरे के दौरान वाहन की गति को धीमा रखें, हेडलाइट्स और फॉग लाइट्स को जलाकर रखें, साथ ही हेडलाइट्स को हाई बीम पर ना रखें, साथ ही वाहनों के पीछे रिफ्लेक्टर और रेडियम टेप जरूर चिपकाएं। इसके अलावा कोहरे या धुंध में किसी गाड़ी को ओवरटेक ना करें, दूसरे वाहनों से उचित दूरी बनाए रखें, किसी मोड़ पर मुड़ते समय इंडिकेटर जरूर दें और गाड़ी चलाते समय वाइपर का प्रयोग जरूर करें। किसी भी होटल या ढाबे के आगे अपने वाहन को सड़क पर खड़ा करने से बचें। यदि वाहन को सड़क किनारे खड़ा करें तो पार्किंग लाइट चालू रखें। इन उपायों को अपनाने से आप कोहरे के दौरान घातक दुर्घटनाओं से बच सकते हैं। दूसरे चरण के शिक्षक नियुक्ति में सभी श्रेणियों का बढ़ा कट ऑफ। दूसरे चरण के शिक्षक नियुक्ति परीक्षा रिजल्ट बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा देना शुरू कर दिया गया है। प्रतियोगिता इतनी अधिक रही कि सभी श्रेणियों के कट ऑफ में बढ़ोतरी देखने को मिली। बता दें कि बीपीएससी द्वारा जारी किए गए कट ऑफ में गणित और विज्ञान का कट ऑफ काफी ऊपर रहा। वहीं अनारक्षित श्रेणी का कट ऑफ 80 अंक के ऊपर रहा, तो अनारक्षित महिलाओं का कट ऑफ उनहत्तर अंक तक पहुंचा। बीसी के कट ऑफ की बात करें तो यह छिहत्तर अंक तक गया है, तो वहीं ईडब्ल्यूएस का कट ऑफ पचहत्तर अंक तक पहुंचा है। वहीं एससी पुरुष का कट ऑफ उनसठ अंक तक पहुंचा, तो वहीं महिला का कट ऑफ इकतालीस अंक तक पहुंचा है। एसटी पुरुष छप्पन अंक तक पहुंचे, तो वहीं एसटी महिला का कट ऑफ उनचालीस अंक तक गया। अब Bihar Police 75 दिन के अंदर मामले की करेगी जांच पूरी। आगामी नए साल से पुलिस अब एक्शन मोड में आने वाली है। दरअसल एडीजी पुलिस मुख्यालय जितेंद्र सिंह गंगवार द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार पुलिस स्टेशन में 1 जनवरी के बाद जितने भी एफआईआर अब दर्ज होंगे उन मामलों की जांच हर हाल में पुलिस को 75 दिन के अंदर पूरे कर लेने होंगे। पहले जांच में लेट लतीफ होने के कारण मामले में पड़े लोगों को कई परेशानियों का सामना करना पड़ता था, लेकिन अब उन्हें भी पता रहेगा कि अब एक निर्धारित समय सीमा में उनके मामले की जांच पूरी हो जाएगी। अब इसी प्रदर्शन के आधार पर जिला और थाना स्तर पर रैंकिंग भी जारी रहेगी। जितेंद्र सिंह गंगवार द्वारा बताया गया कि mission investigation at the rate पचहत्तर के तहत पुलिस को निर्धारित समय सीमा में बताना होगा कि कांड में अभियुक्ति दोषी है या नहीं। जो दोषी पाए जाएंगे उनके विरुद्ध आरोप पत्र दाखिल होगा और ट्रायल की प्रक्रिया शुरू की जाएगी, तो वहीं जो निर्दोष होंगे उन्हें आरोप मुक्त किया जाएगा। इससे सही लोगों को अधिक समस्या नहीं होगी। हालांकि जो मामले महिला अपराध या एससी एसटी से जुड़े हैं उन मामलों की जांच साठ दिनों के अंदर ही पूरी कर लेनी होगी।
चाय विकास योजना के लिए बिहार सरकार किसानों को 50 प्रतिशत तक देगी subsidy. बिहार में किसानों की आय में वृद्धि के लिए राज्य सरकार द्वारा कई योजनाएं चलाई जा रही हैं। इन्हीं योजनाओं में से एक है चाय विकास योजना। इस योजना के तहत बिहार के किसानों को चाय की खेती करने पर बिहार सरकार 50 प्रतिशत तक की subsidy देती है। किसानों को इस subsidy का लाभ दो किस्तों में मिलता है, जिसमें पहले वर्ष में लगाए गए पौधों में यदि 90 प्रतिशत तक पौधे जीवित रहते हैं तो उन्हें द्वितीय वर्ष में प्रति हेक्टेयर 25 प्रतिशत बारी का भुगतान किया जाएगा। बता दें कि प्रति हेक्टेयर प्रति यूनिट लागत चार दशमलव नौ चार लाख रुपए चाय के नए क्षेत्र विस्तार के लिए तय हुई है। इस पर किसानों को 50 प्रतिशत तक का अनुदान दिया जाएगा, यानी subsidy के रूप में दो दशमलव चार सात लाख रुपए तक राज्य सरकार किसानों को देगी। बता दें कि राज्य सरकार द्वारा चलाई जा रही इस योजना का उद्देश्य चाय के उत्पादन को बढ़ावा देना है और किसानों को सहायता प्रदान करना है। इस योजना के लिए आवेदन शुरू हो चुके हैं। जो किसान चाहे तो बिहार सरकार के उद्यान निदेशालय के website horticulture dot Bihar dot G O V dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। इससे संबंधित अधिक जानकारी भी आपको इसी वेबसाइट पर मिल जाएगी। छठी से दसवीं वर्ग के बच्चों के लिए Talent Search Mathematics 2024 की हुई घोषणा। विज्ञान प्रौद्योगिकी एवं तकनीकी शिक्षा विभाग के मंत्री सुमित कुमार सिंह ने Srinivasa Ramanujan talent search mathematics 2024 की घोषणा की है। इस प्रतियोगिता में क्लास छठी से दस तक के बच्चे भाग ले सकेंगे। मंत्री ने इसकी घोषणा अधिवेशन भवन में राष्ट्रीय गणित दिवस पर आयोजित Srinivasa Ramanujan talent search mathematics 2023 के पुरस्कार वितरण समारोह के दौरान की। बता दें कि वैसे बच्चे जिन्होंने विज्ञान प्रौद्योगिकी एवं तकनीकी शिक्षा विभाग की तरफ से आयोजित राष्ट्रीय गणित दिवस पर प्रतियोगिता में राज्य और जिला स्तर पर सफलता हासिल की थी, उन्हें लैपटॉप, मेडल, प्रमाण पत्र और कई अन्य पुरस्कार आयोजन के दौरान बांटे गए। इस दौरान विभाग के मंत्री द्वारा कहा गया कि देश में सबसे कम इंजीनियरिंग नामांकन शुल्क बिहार का है। प्रदेश में इंजीनियरिंग का रजिस्ट्रेशन शुल्क दस रुपए और पॉलिटेक्निक के पाँच रुपए कर दिए गए हैं। वहीं विभाग के सचिव लोकेश कुमार सिंह द्वारा कहा गया कि प्रखंड और ग्रामीण स्तर पर पॉलिटेक्निक और इंजीनियरिंग कॉलेज बना हुआ। यहाँ पहल कार्यक्रम के माध्यम से आसपास अवस्थित विद्यालय के छात्रों को विज्ञान, गणित और अंग्रेजी विषयों में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा दी जा रही है। जेल से बाहर आते ही मनीष कश्यप के समर्थकों की जुटी भीड़। पूरे छह महीने बाद मनीष कश्यप जेल से बाहर आ चुके हैं। उनके जेल से बाहर आते ही भारी संख्या में उनके समर्थकों की भीड़ देखी गई। मनीष कश्यप ने जेल से बाहर आते ही कहा कि वह जो काम करते थे आगे भी करते रहेंगे, बिहार के आम लोगों की आवाज बनेंगे। उन्होंने बताया कि उनके समर्थकों के दुआ और आशीर्वाद के कारण ही वह आज बाहर आए हैं। उनके समर्थकों ने हर कदम पर उनका साथ दिया है। इतना कहते ही उन्होंने अपने समर्थकों को धन्यवाद भी दिया। आगामी वर्ष से इतने रुपए सस्ती हो जाएगी हज यात्रा। अगले साल होने वाले हज यात्रा को लेकर सऊदी सरकार ने राहत भरी खबर सुनाई है। मिली जानकारी के अनुसार अब आगामी वर्ष से हज यात्रा को पचास हजार रुपए सस्ता कर दिया गया है। दरअसल यात्रा नीतियों को लेकर सऊदी सरकार द्वारा कुछ बदलाव किए गए हैं, लेकिन वैसे हज यात्री जो गया एम्बार्केशन पॉइंट से हज यात्रा के लिए जाएंगे उन्हें देश के किसी भी अन्य एम्बार्केशन पॉइंट की तुलना में वर्ष 2024 में अधिक भुगतान करना होगा।
मालूम हो कि कोलकाता या गया एम्बार्केशन पॉइंट से ही बिहार के हज यात्री मदीना के लिए जाते हैं। वहीं हज कमेटी के चेयरमैन अब्दुल हक द्वारा बताया गया कि गया एयरपोर्ट से हज पर जाना इसलिए भी महंगा होता है क्योंकि यहां से विमान का किराया देश के अन्य एयरपोर्ट से अधिक होता है। बता दें कि हज यात्रियों को गया के हज पर जाने के लिए लगभग एक लाख और साठ हजार रुपए देने पड़ते थे। तो वहीं बिहार के हज यात्री यदि कोलकाता एयरपोर्ट से हज के लिए जाते हैं तो उन्हें एक दशमलव चार पाँच लाख रुपए देने पड़ते थे। बता दें कि आगामी वर्ष में हज यात्रा 9 मई से प्रारंभ होगी और 20 जून तक हज यात्री वापस देश लौटेंगे। जल्द अपने मुकाम पर पहुंचेगा भारत का पहला सौर मिशन। 6 जनवरी को लैग्रेजियन पॉइंट पर भारत का पहला सौर मिशन आदित्य एल वन के पहुंचने की खबर सामने आई है। बता दें कि इस मिशन की मंजिल ही लैग्रेजियन पॉइंट है। इसे लेकर अध्यक्ष सोमनाथ का बयान भी सामने आया है। उन्होंने कहा है कि फिलहाल इस बात की उम्मीद पूरी है, सटीक समय की जानकारी सही वक्त पर ही दी जाएगी। सोमनाथ द्वारा बताया गया कि भारत अपना स्पेस स्टेशन बनाने के करीब है। जब यह एल वन पॉइंट पर पहुंचेगा तो इंजन को एक बार फिर से फायर करना होगा ताकि यह बहुत आगे ना निकले। एक बार यहां पर पहुंचने के बाद आदित्य एल वन यहां पर घूमने लगेगा और उलझा रहेगा। साथ ही अपने लक्ष्य पर पहुंचने के बाद आदित्य एल वन अगले पाँच साल तक सूरज पर होने वाली गतिविधियों के बारे में जानकारी देता रहेगा। इससे जुटाए गए आंकड़े न सिर्फ भारत बल्कि पूरी दुनिया के लिए बेहद अहम होंगे। इन आंकड़ों से सूरज के डायनेमिक्स और हमारी जिंदगी पर पड़ने वाले इसके असर के बारे में जानकारी मिलेगी। बीपीएससी अब मुन्ना भाई पर करेगी बड़ी कार्रवाई। दूसरे छात्र से परीक्षा दिलाने और अभ्यर्थियों को लेकर बीपीएससी द्वारा बड़ा फैसला लिया गया है। दरअसल ऐसे अभ्यर्थियों को लेकर बीपीएससी द्वारा कहा गया है कि कोई अभ्यर्थी परीक्षा पास करने के लिए किसी अन्य को अपनी जगह बिठाते हैं और पकड़े जाते हैं तो वह फिर आजीवन परीक्षा देने के योग्य नहीं रहेंगे। इससे पहले भी बीपीएससी ने कदाचार में लिप्त रहने वाले अभ्यर्थियों पर सजा के प्रावधान रखे थे, जिसके तहत उन अभ्यर्थियों पर पाँच साल का प्रतिबंध लगा दिया जाता था। इस मामले को लेकर आयोग के अध्यक्ष अतुल प्रसाद का बयान भी सामने आया है। उन्होंने कहा है कि वैसे अभ्यर्थी जो अपने बदले दूसरों को परीक्षा में बिठाते हैं उन पर बीपीएससी के तरफ से आयोजित किसी भी परीक्षा में शामिल होने पर आजीवन तक रोक रहेगी। अध्यक्ष द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि शिक्षक नियुक्त परीक्षा के दूसरे चरण में अब तक तीन दर्जन करीब में मुन्ना भाई पकड़े जा चुके हैं। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे vaishali में राजा विशाल के गढ़ के बारे में। कई पर्यटक इस जगह पर आने के लिए आकर्षित होते हैं। नहर से घिरे इस पहाड़ के किनारे टावर बने हैं। कहा जाता है कि इस पहाड़ी का विशाल चरण राजा विशाल की संसद हुआ करती थी। इसमें से एक किलोमीटर और डिवाइडर की रूपरेखा है जो दो मीटर तक ऊंची है। यहाँ आपको तैंतालीस मीटर ऊंचा चौड़ा चैनल भी देखने को मिल जाएगा। एक साथ कुल सात हजार लोगों की कुल आबादी को यह जगह समायोजित करने की क्षमता रखती है। इस घर के पास में ही आपको एक कोरोनेशन टैंक भी देखने को मिलेगा। राजा विशाल के समय के दौरान जो चुनिंदा प्रतिनिधि होते थे उन्हें इस टैंक का पानी इसे आशीर्वाद देने के लिए दिया जाता था। यदि आप ऐतिहासिक जगहों पर घूमने का शौक रखते हैं तो यहाँ आ सकते हैं।
KK Pathak ने शिक्षक अभ्यर्थियों को दी बड़ी खुशखबरी। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak ने शिक्षक अभ्यर्थियों को बड़ी खुशखबरी दी है। दरअसल मोतिहारी के डाइट भवन में निरीक्षण के लिए पहुंचे KK Pathak ने ट्रेनिंग ले रहे डीएलएड के छात्र छात्राओं से कहा कि आज से ही आप अपनी आदत डाल लें कि हर दिन समय से स्कूल आएंगे। आपकी लापरवाही भविष्य को खराब करेगी। आप सभी इसलिए अपनी जिम्मेदारी को समझिए। आप सभी अच्छे तरीके से तैयारी करिए। हर साल अगस्त महीने में चालीस हजार शिक्षकों की बहाली निकाली जाएगी। इस दौरान उन्होंने नए फरमान भी जारी किए, जिसमें पेरेंट्स और टीचर मीटिंग को शामिल किया गया है। उन्होंने स्कूल के प्रिंसिपल और अन्य अधिकारियों से कहा कि प्राइवेट स्कूलों के तर्ज पर सरकारी स्कूलों में पेरेंट्स टीचर मीटिंग विद्यालय के प्रिंसिपल हर शनिवार को करें। बिहार बोधगया में विश्व शांति प्रार्थना के दौरान 35 देशों के श्रद्धालु हुए शामिल। बिहार के बोधगया में महाबोधि मंदिर स्थित स्तूपा के पास बोधि वृक्ष के नीचे विश्व शांति को लेकर बौद्ध धर्म गुरु दलाई लामा द्वारा विशेष प्रार्थना की गई। इस दौरान 35 देशों से बौद्ध धर्म के विद्वान और श्रद्धालु इस विशेष प्रार्थना में शामिल होने के लिए पहुंचे थे। इसका शुभारंभ बौद्ध धर्म गुरु दलाई लामा ने दीप प्रज्वलित करने के साथ ही किया। विश्व शांति को लेकर लगभग एक घंटे से अधिक समय तक कामना होती रही। मंदिर परिसर विशेष प्रार्थना के दौरान बुद्धम शरणम गच्छामि से गूंजता रहा। बता दें कि विश्व शांति की कामना भारतीय भाषा के साथ शुरू हुई थी, लेकिन इसे अन्य देशों की भाषा में किया गया। हालांकि Sri Lanka, Myanmar, Thailand, Bangladesh, Cambodia, Taiwan, Korea, Vietnam, Tibet, Japan आदि देशों की भाषा में भी प्रार्थना हुई। जियो के इस प्लान से कम पैसों में लंबे वैलिडिटी का मजा ले सकते हैं यूजर। रिलायंस जियो के प्रीपेड यूजर के लिए बड़ी खबर है। दरअसल वैसे यूजर जो अधिक पैसे खर्च किए बिना ही लंबी वैलिडिटी चाहते हैं, उनके लिए कंपनी नौ सौ रुपये से भी सस्ता तीन सौ छत्तीस दिनों की लंबी वैलिडिटी का प्लान ऑफर लेकर आई है। यह जियो प्लान आठ सौ पंचानवे रुपये रिचार्ज का है। इस प्लान का लाभ आप माई जियो ऐप से रिचार्ज करवा कर ले सकते हैं। इस प्लान के तहत यूजर को अट्ठाईस दिनों की वैधता के साथ दो GB high speed data offer मिलेगी और यह एक बार नहीं बल्कि बारह बार अट्ठाईस दिनों की वैलिडिटी और दो जीबी डेटा के साथ दिया जाएगा। यानी तीन सौ छत्तीस दिनों तक चलने वाला यह प्लान छत्तीस दिनों तक चलने वाला यह प्लान आपको पूरे चौबीस जीबी हाई स्पीड डेटा के साथ मिलेगा। इस प्लान के तहत यूजर किसी भी नेटवर्क पर फ्री अनलिमिटेड लोकल और एसटीडी कॉलिंग की सुविधा ले सकते हैं। इस प्लान के जरिए आप जियो टीवी और जियो सिनेमा व जियो क्लाउड का फ्री एक्सेस भी ले सकते हैं। प्रदेश के तापमान में नहीं दिखा विशेष परिवर्तन। मौसम विभाग के अनुसार बिहार में आगामी दो दिनों के दौरान सुबह के समय राज्य के अधिकांश भागों में एक या दो स्थानों में हल्के से मध्यम स्तर का कोहरा छाए रहने का पूर्वानुमान है। वहीं आने वाले पांच दिनों में राज्य के न्यूनतम और अधिकतम तापमान में कोई विशेष परिवर्तन होने की संभावना नहीं जताई गई है। आने वाले चार दिनों में मौसम विभाग द्वारा मौसम को लेकर किसी प्रकार की चेतावनी जारी नहीं की गई है।
दरभंगा वासियों को एम्स के साथ मिलेगी एक और नई सौगात। एम्स के सौगात के साथ ही दरभंगा वासियों को और भी तोहफे मिलने वाले हैं। दरअसल कुछ प्रस्तावों के बाद ही केंद्र सरकार को बिहार सरकार द्वारा एम्स के लिए दी गई जमीन पर सहमति बनी थी, जिसमें एम्स निर्माण भूमि के पास से गुजरे हाई टेंशन तार को हटाना, साथ ही एम्स तक फोर लेन सड़क की व्यवस्था के साथ मिट्टी भराई आदि का काम बिहार सरकार को करना है। इस कार्य को लेकर विभागों द्वारा तैयारी तेज कर दी गई है। विभाग के कार्यपालक अभियंता के द्वारा एकमी से शोभन तक फोर लेन सड़क को लेकर पत्र भेजा जा चुका है। एम्स के निर्माण से यहाँ मौजूद आसपास के इलाकों में कई विकास भी देखने को मिलेंगे। एम्स के साथ ही यहाँ फोर लेन का निर्माण भी होगा। फोर लेन के निर्माण से जिले के लोगों को काफी फायदा देखने को मिलेगा। असाधारण प्रतिभा के लिए बिहार के अद्वैत को मिला यूनिक अचीवमेंट पुरस्कार। बिहार के रोहतास में रहने वाले अद्वैत को psycho social research of India Bangalore द्वारा यूनिक अचीवमेंट अवार्ड से नवाजा गया है। अद्वैत महज सात वर्ष के हैं और इतने कम उम्र में ही वह अपने कुछ अलग कारनामों के लिए जाने जाते हैं। बता दें कि यह सम्मान असाधारण प्रतिभा के कैटेगरी में दिया जाता है। अद्वैत इतने कम उम्र में कई कठिन मंत्रों का उच्चारण बखूबी तरीके से कर लेता है। यह सम्मान मिलने के बाद अद्वैत ने खुशी जाहिर की। उसने कहा कि मुझे ये सम्मान मिला है, इसके लिए मुझे बहुत खुशी हुई है। मैं शास्त्रीय संगीत सीखता हूँ और हारमोनियम भी बजाता हूँ। मैं चाहता हूँ कि आगे चलकर मैं ऐसे कई पुरस्कार अपने नाम करूँ और अपने माता-पिता का नाम रोशन करूँ। तेजस्वी को विदेश यात्रा की मिली अनुमति। राउज एवेन्यू कोर्ट ने बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव को बड़ी राहत दी है। दरअसल कोर्ट द्वारा तेजस्वी के विदेशी दौरे पर जाने की याचिका को स्वीकार कर लिया गया है। अब तेजस्वी ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड की यात्रा पर 6 से 18 जनवरी तक रहने वाले हैं। मालूम हो कि मामला जमीन के बदले नौकरी का था, जिसमें कोर्ट द्वारा लालू यादव, बिहार की पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी, बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव और राजद सांसद मीसा भारती को जमानत दे दी गई थी। विदेश यात्रा को लेकर तेजस्वी ने कोर्ट में आवेदन दायर किया था। इस दौरान उन्होंने पासपोर्ट के नवीनीकरण की अनुमति भी मांगी थी। अनुमति मिलने के बाद अब तेजस्वी 6 जनवरी को अपने विदेश यात्रा के लिए रवाना होंगे। बीजेपी ने नीतीश सरकार पर लगाए आरोप। लोकसभा चुनाव के आने में अब महज कुछ ही समय बाकी है। ऐसे में पक्ष विपक्ष एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगाना शुरू कर चुके हैं। इन दिनों बीजेपी लगातार नीतीश सरकार पर हमला कर रही। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय ने सीएम नीतीश को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि बिहार सरकार की नीयत में ही खोट है। इस सरकार में अपराधियों को संरक्षण दिया जा रहा है। आगे उन्होंने कहा कि आम जनता से लेकर पुलिस वालों तक सब पर आपराधिक घटनाएं घट रही हैं। जब से नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव की साझा सरकार बनी है, उस समय से विधि व्यवस्था बिल्कुल चौपट हो गई है। शराब के धंधे में लिप्त सरकार से संरक्षण प्राप्त जो लोग हैं, चाहे पुलिस वाले हों या फिर शराब माफिया हो, उसके कारण राज्य में अराजक स्थिति हो गई है। बिहार से भारी मात्रा में पलायन हो रहा है।
इन समस्याओं को लेकर कोसी और सीमांचल में पप्पू यादव करेंगे जन आंदोलन। आने वाले नए साल में पप्पू यादव की जन अधिकार पार्टी कोसी और सीमांचल के विभिन्न समस्याओं को लेकर व्यापक रूप से जन आंदोलन करने की तैयारी कर रही। बता दें कि इस बात का ऐलान खुद पप्पू यादव द्वारा किया गया है। उन्होंने कहा है कि कोसी हाई डैम सहरसा में एम्स, madhepura, सुपौल और बनमनखी से लंबी दूरी की गाड़ी का परिचालन, पूर्णिया में हवाई अड्डा और उच्च न्यायालय की बेंच सहित अन्य मांगों को लेकर 9 जनवरी से जाप चरणबद्ध आंदोलन शुरू करने जा रही। पप्पू यादव ने आगे कहा कि आंदोलन के प्रथम चरण में सातों जिला मुख्यालय पर धरना, दूसरे चरण में सभी जिला मुख्यालय पर उपवास, तीसरे चरण में सभी जिला मुख्यालय पर प्रदर्शन, चौथे चरण में दोनों प्रमंडल के सभी राष्ट्रीय राज्य मार्ग को जाम किया जाएगा और पांचवें चरण में रेल चक्का जाम किया जाएगा। छठे चरण में जेल भरो आंदोलन शुरू किया जाएगा। सातवें चरण में कोसी और सीमांचल के सभी जिला मुख्यालय को बंद किया जाएगा। आठवें और अंतिम चरण में सभी जिला मुख्यालय पर अनिश्चित काल भूख हड़ताल किया जाएगा। आगे उन्होंने कहा कि यह लड़ाई आर पार की लड़ाई होगी। हमारी पार्टी भ्रष्टाचार से किसी प्रकार का समझौता नहीं करेगी। बॉक्सिंग डे के दिन इंडिया और साउथ अफ्रीका के बीच होगा पहला टेस्ट मैच। इन दिनों पाकिस्तान की टीम ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ और भारत दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ टेस्ट सीरीज खेल रही है। दोनों ही मैच 26 दिसंबर को यानी बॉक्सिंग डे के दिन शुरू होने वाले हैं। बता दें कि बॉक्सिंग डे टेस्ट मैच वो होते हैं जो हर साल क्रिसमस के अगले दिन ही खेले जाते हैं। दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ भारत इस दिन दो टेस्ट मैचों की सीरीज के पहले मैच का आगाज करने वाला है, तो वहीं पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के बीच तीन मैचों की होने वाली सीरीज का दूसरा मैच खेला जाना है। बता दें कि मेलबर्न हर साल बॉक्सिंग डे टेस्ट की मेजबानी करता है, लेकिन अब यह दुनिया के कई अन्य हिस्सों से भी मनाए जाते हैं। बॉक्सिंग डे को यूनाइटेड किंगडम और अन्य देश जो ब्रिटिश साम्राज्य का कभी हिस्सा था, वे इस दिन को मनाते हैं। इस दिन ब्रिटिश साम्राज्य के नौकरों को क्वीन विक्टोरिया के राज्य में राजा या रानी के हाथों क्रिसमस गिफ्ट दिए जाते थे, जिसे क्रिसमस बॉक्स कहा जाता था। उसी समय से बॉक्सिंग डे मनाने की शुरुआत हुई। कई कारणों से दर्ज है भारत के इतिहास में आज की तारीख। आज के दिन वर्ष 1524 में यूरोप से भारत तक पहुंचने के समुद्री मार्ग का पता लगाने वाले पुर्तगाली खोजी नाविक वास्को डी गामा का भारत के कोची में निधन हुआ था। आज के दिन वर्ष अठारह सौ चौरानवे में कलकत्ता में पहले मेडिकल कॉन्फ्रेंस का आयोजन हुआ था। आज के दिन वर्ष 1921 में नोबेल पुरस्कार विजेता रविंद्रनाथ ठाकुर द्वारा विश्व भारती विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी। आज के दिन वर्ष 1986 में लोटस टेम्पल श्रद्धालुओं के लिए खोला गया। आज के दिन वर्ष 2000 में विश्वनाथन आनंद विश्व शतरंज चैंपियन बने थे। आज के दिन वर्ष 2002 में दिल्ली मेट्रो का शुभारंभ शहादरा तीस हजारी लाइन से हुआ था। आज के दिन वर्ष 2014 में अटल बिहारी वाजपेयी और मदन मोहन मालवीय को भारत रत्न देने की घोषणा हुई थी। आज के दिन राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस मनाते हैं।
कोरोना को लेकर WHO ने जाहिर की चिंता। कोरोना को लेकर बढ़ते खतरे के बीच लोगों को लगातार स्वास्थ्य विभाग द्वारा सतर्क रहने की सलाह दी जा रही है। WHO ने भी कोरोना को लेकर चिंता जाहिर की है। WHO के अनुसार बीते चार हफ्तों के अंदर दुनिया भर में कोविड मामलों की संख्या में बावन प्रतिशत तक की बढ़ोतरी देखने को मिली है। हालांकि अट्ठाईस दिनों की तुलना में नई मौतों की संख्या में लगभग आठ प्रतिशत तक की कमी भी देखी गई। ऐसे में बढ़ते मामलों को देखते हुए सावधानी बरतने की सलाह दी गई है। साथ ही कहा गया है कि मास्क पहनने और भीड़ भाड़ वाली जगह पर जाने से बचें, हर संभव प्रयास करें। हालांकि भारत में सबसे ज्यादा मामले केरल में देखने को मिले हैं। गूगल ने नए सेफ्टी फीचर की की घोषणा। डेस्कटॉप पर क्रोम पर बैकग्राउंड में ऑटोमेटिक चलने वाले एक नए सेफ्टी फीचर की घोषणा गूगल द्वारा की गई है। अगर क्रोम में सेव्ड पासवर्ड के साथ कोई छेड़छाड़ करता है तो इस सेफ्टी फीचर के माध्यम से यूजर्स अलर्ट हो जाएंगे। यह सेफ्टी फीचर आपको बताएगा कि आपका कोई एक्सटेंशन संभावित रूप से हार्मफुल है, आप क्रोम के लेटेस्ट वर्जन का उपयोग नहीं कर रहे हैं या फिर साइट परमिशन पर आपको अटेंशन देने की जरूरत है। कंपनी द्वारा कहा गया कि डेस्कटॉप पर क्रोम के लिए सेफ्टी चेकअप बैकग्राउंड में ऑटोमेटिक चलेगी। गूगल साइट्स की परमिशन को रद्द करने के लिए सेफ्टी चेक का विस्तार भी कर रहा है। अगर आपको उन साइट से बहुत सारी नोटिफिकेशन मिल रहे हैं जिनसे आप उतना जुड़े नहीं हैं तो सेफ्टी चेक चिन्हित करेगी ताकि आप उन्हें आसानी से डिसेबल कर सकें। देश में कमाई वाले टॉप तीन राज्यों में शामिल है ये तीन राज्य, जानिए बिहार का क्या है स्थान। मनी नाइन के लेटेस्ट सर्वे में भारतीय परिवारों की औसत आय में वृद्धि बताई गई है, जिसमें खबर सामने आई कि लोगों की आर्थिक स्थिति में सुधार करने में सरकारी और गैर सरकारी संस्थानों द्वारा दी जाने वाली कई योजनाओं में मदद की है। इस सर्वे के अनुसार कर्नाटक, महाराष्ट्र और चंडीगढ़ जैसे राज्यों में बताया गया है कि लोगों की कमाई में वृद्धि हुई है क्योंकि कमाने वाले सदस्यों की संख्या बढ़ी है। हालांकि कमाई के मामले में सबसे पीछे बिहार, झारखंड और उड़ीसा राज्य हैं। आधार कार्ड बनवाने के नियमों में हुआ बदलाव। आधार कार्ड आज के समय में हमारे लिए एक ऐसा डॉक्यूमेंट बन गया है जिसके बिना हमारे कई काम पूरे नहीं हो सकते। ऐसे में अब ये आधार कार्ड सभी के पास होने जरूरी है। वही बता दें कि अब सरकार की ओर से आधार कार्ड बनवाने के नियम में एक बड़ा बदलाव कर दिया गया है, जिसको जिसको जानना सभी के लिए बेहद ही जरूरी है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो आधार के लिए पात्र व्यक्ति के उंगलियों के निशान उपलब्ध नहीं होने पर उस व्यक्ति के आइरिस स्कैन का उपयोग करके नामांकन कराया जा सकता है। बता दें कि मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार यह बयान इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी राज्य मंत्री राजीव चंद्रशेखर द्वारा केरल में एक महिला जोशी मोल पी जोस के नामांकन को सुनिश्चित करने के लिए आया है। वहीं इस बदलाव से अब लाखों लोगों को फायदा मिलेगा। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, Bihar Police दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांच सवालों में आपने कितना सही उत्तर दिया है यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो हमारा पहला सवाल है, हाल ही में बाईस दिसंबर दो हज़ार तेईस को पूरे भारतवर्ष में कौन सा दिवस मनाया गया है? ऑप्शन ए है राष्ट्रीय विज्ञान दिवस, ऑप्शन बी है राष्ट्रीय गणित दिवस, ऑप्शन सी है राष्ट्रीय हिंदी दिवस, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं।
इसका सही उत्तर है राष्ट्रीय गणित दिवस। हाल ही में भारतीय मजदूरों के अधिकारों की सुरक्षा के लिए एनएसडीसी और कौन से देश ने समझौता किया है? ऑप्शन ए है सऊदी अरब, ऑप्शन बी है Singapore, option C America, option D है कुवैत। इसका सही उत्तर है सऊदी अरब। हाल ही में एक साल में 100 मिलियन यात्रियों को ले जाने वाली कौन पहली भारतीय एयरलाइन एयरलाइंस बनी है? ऑप्शन ए है जेट एयरवेज, ऑप्शन बी है स्पाइस जेट, ऑप्शन सी है इंडियन एयरलाइन, ऑप्शन डी है इंडिगो एयरलाइंस। इसका सही उत्तर है इंडिगो एयरलाइन। बिहार पंचायत समिति और जिला परिषद अधिनियम कब लागू हुआ था? ऑप्शन ए है उन्नीस सौ इकसठ में, ऑप्शन बी उन्नीस सौ बहत्तर में, ऑप्शन सी उन्नीस सौ चौरासी में, ऑप्शन डी उन्नीस सौ बिरानवे में। इसका सही उत्तर है उन्नीस सौ इकसठ में। कौन सी नदी बिहार में गंगा में मिल जाती है? ऑप्शन ए है घाघरा, ऑप्शन बी है सोन, ऑप्शन सी है गंडक, ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। इसका सही उत्तर है उपरोक्त सभी। बीते दिनों हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है मोहम्मद इरफान, ऋषिकेश शाह, अंजू कुमारी, राजकिशोर महतो, कुमार कौशलेंद्र सिन्हा, अरशद अंसारी, नीतीश कुमार, अमर कुमार, प्रयाग सिंह, रंजीत मिश्रा, संतोष यादव, अभिषेक कुमार रॉय, मिराज, रवि कुमार राम, सादुल्ला पलवी, सैयद शहबाज। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार क्या जिंदगी के लिए अभिशाप बनता जा रहा है मोबाइल? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।